बीते दिनों हुई बारिश के कारण कई स्थानु पर भोषकलन होने से मकान खत्रेगी जद में आ गए हैं। निकटवरती 84 वार्ड में भोषकलन के कारण कई मकान उपर खत्रा मढ़रा रहा है। प्रभावित कूरन चंदर जोसी ने बताया कि बीते दिनों हुई बारिश के कारण उनके घर के पीछे की दिवार शत्रे दस्त हो गई है। जिस कारण मकान को भी खत्रा उत्पन हो गया है। उन्होंनी प्रशासन वो नगरपाली का सी भूषकलन से रोक्थाम के उपाई की जाने की मांग की है। आज लगातार दो-तीन दिन से जो रिमजिम बारिश हो रही है। जिस कारण हमारा यह जो खेत है पूरा यह तूट चुका है। यह पूरा खेत हमारा खूट चुका है। यहां पर जीसे अननदबलब कानडबाल जी का यह जो पीले रहे सब तूट गया है। और वैसे ही यह पूरे खेत में अभी मक्का लगाए था और बाकी सागशब्जी उवजाए थी सब बरबाद हो चुकी है। लगातार बारिश ने कम से कम इतना नुक्सान कर दिया कि जिसका कोई आकल नहीं किया जा सकता है। धर की खेती सागशब्जी पूरा खतम हो जोगी। अभी आप उदर को देख रहे होंगे। यह मक्के लगाए दे अभी मैंने पूरे निकाल दी। और यह पूरा खेत के लिए दूबारा अब क्या होगा इसके लिए यह आगे के बारे में सोच रहा है। और अब दा वहत खतना आगे पूरा यह शतिकरस्त हो दिया हमारा पूरा खेत। CCN News के लिए ब्यूरो रिपोर्ट बागिश्वर। यह लिए मुढ कर दादिए भीया हमारा यह लिए फूरा खेत।